इस वक्त हम मौजूद हैं gorakhpur से सटे कुसम्ही जंगल पे। आप मेरे ठीक पीछे देख सकते हैं ये विशाल काय और घना जंगल, जिसे कुसम्ही जंगल कहा जाता है। इसे पर्यटन के दृष्टिकोण से इसका विस्तार किया जा रहा है, इसे विकसित किया जा रहा है। लेकिन इसी कुसम्ही जंगल में एक अभिशाप भी लगा हुआ है। दरअसल dayna नाम का एक कुख्यात अपराधी जो इस समय पुलिस की सलाखों के पीछे है, वो पिछले कई सालों से यहाँ पे अपना डेरा बसाया हुआ और लगातार एक जघन्य अपराध को लगातार अंजाम देता जा रहा था, जिसकी जानकारी शायद ही किसी को। दरअसल dayna, जिसका नाम देवेंद्र निषाद है, जिसका एक और नाम है दयानंद, इसके पास दो बीवी हैं, बच्चे हैं, परिवार है, भरा पूरा परिवार है। जंगल से ही सटा उसका गांव भी है, जिसकी वजह से उसकी बुरी नज़र जंगल पे आए राहगीरों पर, प्रेमी युगल पर, प्रेमी जोड़ों पर अक्सर रहती थी। करता क्या था, उसे जब भी संदेह होता था कि कोई प्रेमी युगल रास्ता भटक के जंगल के किसी बहुत अंदर पहुंच गया है, वो दो से तीन लोगों की संख्या में अपने साथियों के साथ पहुंचकर फर्जी पुलिस वाला या फर्जी जंगल का अधिकारी बनकर उनके रोकता था, उनको यहाँ पे उपस्थित होने या मौजूद होने के कारण को पूछता था। जब उसे लगता था कि, कि उसके पास कोई सटीक उदा रीज़न नहीं है इस जंगल में आने का, इसके बाद dayna उनको अपना शिकार बनाता था। शिकार क्या करता था, उनसे अमूमन उसका मेन उद्देश्य यही रहता था लूटपाट करने का। अगर आपके पास नगद या कैश कुछ पैसे रहते थे तो उसे ज़रूर लूट लेता था। और साथ ही साथ अगर उसे लगता था कि इस लड़की या मतलब जो भी उस समय महिला या पुरुष जो भी थे उसे अपने हवस का शिकार बनाया जा सकता है, तो सूत्रों की माने तो उसने करीब सैकड़ों की संख्या में महिलाओं के साथ अपने ज़बरदस्ती करके उसने संबंध भी बनाए, साथ ही साथ उनके आपत्तिजनक वीडियो भी बनाते थे, जिसका इस्तेमाल वो आगे चलकर पैसे वसूलने के लिए करता था। सब कुछ ऐसे सामान्य तरीके से चलता था। dayna जो लकड़ी तस्करी के लिए 2007 में पहली बार मुकदमा दर्ज हुआ, उसका एक अच्छा खासा सिंडिकेट तैयार हो गया था। सात से आठ के लोगों संख्या में लोग उससे जुड़ गए थे जो उसके इस गलत काम में उसका साथ दे रहे थे। ठीक ऐसे ही एक 18 जून का दिन आया कि एक प्रेमी युगल जो कुशीनगर के रहने वाले थे वो इस जंगल में आए थे, अपने महिला मित्र के साथ घूम रहे थे। अचानक घूमते घूमते वो भटक गए। उसके बाद dayna और उसके साथियों की बुरी नज़र उनके ऊपर पड़ी। उसके बाद dayna ने उनसे पहले तो पैसे वसूले, उसके बाद कुछ पैसे जब घट रहे थे तो उसने ऑनलाइन, जिसने प्रेमी युगल ने ऑनलाइन देने की बात कही, जिसके बाद dayna ने उसे स्वीकार कर लिया कि ठीक है आप ऑनलाइन मंगा लीजिए। वही यूपीआई उसके जेल की सलाखों के पीछने का कारण बना। यूपीआई से पेमेंट लिया, उसके बाद वो युगल सुरक्षित अपने घर चले गए। दो दिन बाद वापस आते हैं gorakhpur और gorakhpur के थाना एम्स में पुलिस को dayna के खिलाफ शिकायत देते हैं, जिसके बाद पुलिस की तो नज़र पहले से ही उस पर थी, लेकिन किसी शिकायत ना होने की वजह से पुलिस भी इसमें बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दे रही थी। लेकिन जब उसने प्रेमी युगल ने मुकदमा दर्ज कराया, उसके बाद पुलिस हरकत में आई, उसके बाद उसे उसके गांव पे दबिश देना शुरू किया। उस।